नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ नीतीश सिंह। जदयू में इन दिनों कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है, ऐसा हम इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि जदयू के बड़े कद के मंत्री rcp singh इन दिनों अकेले पड़ गए हैं। अभी हम जिस जगह पर खड़े हैं ये पटना स्थित rcp singh का आवास है और देखिए यहाँ पर सन्नाटा पसरा हुआ है। अब जो बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि rcp singh का ये सरकारी बंगला उनसे छिन जाएगा। बड़ा कारण ये भी है कि rcp singh जदयू से जब केंद्र में गए और केंद्र में इस्पात मंत्री की जिम्मेदारी संभाली, तब उनका धीरे-धीरे जदयू से कद छोटा होता चला गया और जदयू के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए ललन सिंह। अब उनसे सबसे पहले राज्यसभा का सीट छीना गया। अब जो जानकारी आई है उसके मुताबिक सरकारी बंगला ये भी छीनने जा रहा है। हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं पटना स्थित उनके सरकारी बंगले की है। जो जानकारी निकलकर सामने आई है देर शाम, अब ये बंगला बिहार सरकार के मुख्य सचिव यानी नीतीश कुमार के बेहद करीबी माने जाने वाले मुख्य सचिव आमिर सुबहानी को ये अलॉट कर दिया गया है। यानी कि नीतीश कुमार के सबसे दुलारे में से एक होने वाले नेताओं में से एक rcp singh का ये बंगला अब आमिर सुबहानी का होने जा रहा है। आपको बता दें, एक समय ऐसा भी था जब जदयू में rcp singh की बात मानी जाती थी और फर्श से अर्श का सफ़र जदयू को इन्होंने कराया था। यही वो आवास है जहां पर rcp singh बैठकर राजनीति किया करते थे और इसी आवास से कई बड़ी मंत्रियों को यहां से बनाकर भेजा गया है। बताया जाता है कि दो हज़ार आठ में जब rcp singh यहां पर पहुंचे थे तो उस समय सीएम नीतीश कुमार ने खुशी-खुशी इनसे कही थी कि ये बंगला आप तक रहेगा और आप यहां पर बैठकर जदयू से जुड़ी सारी चीज़ों को कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो जदयू को मजबूत करने का काम भी rcp singh इस बंगला से किया करते थे। लेकिन धीरे-धीरे केंद्र में मंत्री बनने के बाद rcp singh का जदयू से कद छोटा होता चला गया। अब तस्वीरें देखिए, यहाँ पर कोई भी rcp singh से मिलने के लिए नहीं पहुँच रहे हैं। माना ये भी जा रहा है कि जदयू में इन दिनों कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। आपको बता दें, लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि rcp singh एक बार फिर राज्यसभा जाएंगे, लेकिन उनकी जगह अनिल हेगड़े जो कर्नाटक से आते हैं उन्हें जदयू ने राज्यसभा भेज दिया और तमाम कार्यकर्ताओं के बीच खासतौर से जो rcp singh से जुड़े रहे हैं उनमें नाराज़गी देखी गई और rcp singh महज बूथ अध्यक्ष बनकर रह गए। अब जो जानकारी आई है उसके मुताबिक उनका ये सरकारी बंगला अब छिन जाएगा और ये अलॉट कर दिया गया है बिहार सरकार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के नाम। अब देखना होगा जिस तरीके से rcp singh और ललन सिंह के बीच विवाद चलता रहा है, क्या विवाद के बाद rcp singh बड़ा निर्णय ले सकते हैं, ये भी देखना दिलचस्प होगा कि जिस तरीके की बातें लगातार सामने आई है कि rcp singh जो है लगातार बीजेपी के साथ नजर आए हैं, तो आने वाले दिनों में क्या बीजेपी के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे, उनके साथ जाना पसंद करेंगे? हालांकि ललन सिंह ने इन सारे बातों का खंडन भी किया है। RCP singh के को लेकर भी उन्होंने कहा है कि उन्हें बड़ी जिम्मेदारी समय समय पर मिलती रही है और जदयू में बड़ा सम्मान मिला है। वहीं देखना दिलचस्प होगा क्या rcp singh इसको लेकर जल्द बड़ा निर्णय लेंगे। आपको बता दें rcp singh इन दिनों अकेले पड़ गए हैं, उनके कोई भी पार्टी के नेता उनसे मिलने के लिए नहीं पहुंच रहे हैं। और आप नज़ारा भी देख सकते हैं उनके सरकारी आवास पर किस तरीके से यहाँ पर सन्नाटा है, कोई भी जदयू के नेता उनसे मिलने के लिए नहीं आ रहे हैं और आवास पर सन्नाटा है। अब क्या डिसीजन लेने वाले हैं rcp singh, इस पे हमारी नज़रें रहेगी। हम आपको लगातार खबरों से अपडेट कराते हैं। देखते रहिए Live Bihar. बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।